दिल्ली के मूखे मंद्री अर्विन केश जिवाल को जान से मारने के धंकी वरे मैसेश लिखने का मामला सामने आया है। जानकारी के मताबिक एक वेक्तिनी दिल्ली मेट्रो में अर्विन केश जिवाल को जान से मारने के धंकी वाले संदेश लिखे है। आरूपी बेहत बड़ा लिखा है और वह एक नामी मेंट में काम करता है। साथ ही वो किसी पॉलिटिकल पार्टी से भी जुड़ा हुआ नहीं है। पुलिस सोत्रों के विताबिक ऐसा लगता है कि आरूपी की मान से खालर ठीक नहीं है। हलाकि मेडिकल के बाद इस बाद की पुष्टी हो सकते हैं। 19 में को पटेल लंगर और राजीर चौक मैट्रो स्टेशन पर इंग्लिश में केश्रिवाल के खिलाब धंकी बरा मैसेच लिखा गया था। अब आमी पार्टी ने इस मामले पर प्रिस कॉन्फरेंज करकर प्रीजेपी और प्यमों का आरूप लगा रहता है। आपनी इस पर एक ट्वीट भी किया। CMK श्रिवाल को जान से मारने की धंकी भरे मैसेच लिखने के आरूपी को दिल्ली पुलिस देंग गिरफतार कर लिया है। आरूपी बुलन शहर का रहने वाला है और वरेली के एक नामी बैंक में काम करता है। पुलिस के मताबिक आरूपी 33 वर्ष का है। और वरेली के बैंक में लोग प्रेनिजर का काम लगता है। वैसे वा किसी राश्टी तिक पार्टी से नहीं जुडा है। लेकिन वा CMK श्रिवाल की कुछ वहलियों को अर्टेंट कर चुका है। पुलिस के मताबिक चार्ज की बाद ही आरूपी की मांसी किस्तिती के बारे मीट पता चल पाएगा। आरूपी ग्रेटर नुटर की एक संपत्ति की रेजिस्ट्री कराने आया था। वह एक फाइफ स्टार होटल में थैरा था और 19 माई को मेसेज दिखने के बाद वापस चला गया। फिलाल इस खबर में वह संपना है।